Welcome friend, Yukti IAS की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 18 अक्टूबर है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए पीटी प्रारंभिक परीक्षा, मेंस और इंटरव्यू और इन कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है जो UPSC, स्टेट पीसीएस, PSC के पीटी, मेंस और इंटरव्यू में यह आपके लिए उपयोगी होगा। साथ ही साथ जितने भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम, गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं उससे रिलेटेड पीटी और इन कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जो हमारे पुराने लिसनर हैं, नए लिसनर व्यूअर हैं, दोनों चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्किल में, सर्किल में, सर्कुलेट ग्रुप में, जैसे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, सभी जगह शेयर कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें, जो भी सुझाव हो आप दे सकते हैं। आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिंक दिया रहता है, ऐप का लिंक है, ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा। दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस का की सीरीज़ जो आप लोग है उन्होंने <clears throat> आप लोग उससे जुड़ सकते हैं। जो अभी तक नहीं जुड़े हैं जल्द ही जुड़ जाएं। साथ ही एक और सीरीज आप लोगों के लिए लाया गया है जो दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस में जो शेष बच जाता है, जो PT of point of view से इम्पॉर्टेंट है, state PCS point of view से स्टेट इम्पॉर्टेंट करंट होता है, उस पर शाम को एक सीरीज आ रहा है, दैनिक डेली डेली करंट अफेयर्स के नाम से एक सीरीज, डीसीए के नाम से सीरीज आ रहा है। इससे रिलेटेड आपको पीडीएफ आप लोग को कल शेयर किया गया होगा ग्रुप में, तो आप लोग देखे होंगे। साथ ही साथ उसका वीडियो एनालिसिस भी किया जाता है, तो आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा, जो परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण टॉपिक को शामिल करता है। साथ ही साथ ऐप पर इसका रिलेटेड पैकेज बना हुआ है, तो आप लोग केवल 199 में परचेज कर सकते हैं। एक ईयर का करंट अफेयर्स सारे टॉपिक्स पर कवर होगा, जो आप किसी भी state PCS government competitive exam को अपेयर होते हैं उसके लिए बहुत ही उपयोगी होगा, तो आप लोग उसमें भी शामिल हो सकते हैं। साथ ही साथ बहुत सारा टेस्ट सीरीज चल रहा है, UPSC का टेस्ट सीरीज चल रहा है तो उसमें आप शामिल हो सकते हैं, BPSC का टेस्ट सीरीज चल रहा है उसमें भी शामिल हो सकते हैं, UPPSC का जल्द ही टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगा तो आप लोग उसमें भी शामिल हो सकते हैं। तो कहने का अर्थ यह है कि ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिए, उसमें जाके देखिए आप लोग के लिए क्या उपयोगी चीज़ें दी जा रही हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग हैं बिना समय गंवाए हुए। तो देखिए, पहले ही पेज के पहले हेडलाइंस के तौर पर सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूज़ को कवर किया गया है, जो आपको पीटी, मेंस और इंटरव्यू और इन तीनों स्तर पर लगातार अब एक वर्ष तक यह का, काम देगा या आपके परीक्षा के उपयोगी हो जाएगा। तो ये बहुत ही वीवीआई श्रेणी का है और इसका पैमाना बहुत व्यापक है।
तो मैं इस पर कुछ स्पेशल आप लोग के लिए करूंगा, तब तक मैं आपको चीज़ें यहाँ पर आप लोग को अवेलेबल जो चीज़ें हैं उस पर चर्चा कर लेते हैं। आपको यह UPSC GS paper general study के पेपर थ्री में गरीबी और समृद्धि के टॉपिक में यह न्यूज़ आज कवर करता है, न्यूज़ जो उस टॉपिक को कवर कर रहा है। तो स्टेट पीसीएस वाले जो भी स्टूडेंट हैं, जैसे बिहार को हो, यूपी, एमपी, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, जितने भी स्टेट हिंदी स्टेट पीसीएस वाले स्टूडेंट हैं, वो अपने जीएस जनरल स्टडी के मेंस जनरल स्टडी के पेपर से इस टॉपिक को टैली करेंगे। जिस पेपर में ये टॉपिक टैली होता है उस टॉपिक से इसे जोड़कर इस न्यूज़ को देखेंगे। चलिए इसमें देखिए, समृद्धि की ओर बढ़ते कदम, 41 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। यह सबसे बड़ी सुखद समाचार है कि बहुत से लोग गरीबी रेखा जो है उससे बाहर निकल रहे हैं। सरकारों के प्रयास लगातार देखने को मिल रहे हैं, वैश्विक स्तर पर भी, भारत स्तर पर भी। तो चीज़ें देखिए, यह हम लोग एक रिपोर्ट कल आया है, सोमवार को रिपोर्ट कल आया, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जो यूएनडीपी है, और इसके बारे में हम लोग कितनी बार चर्चा कर चुके हैं। और Oxford poverty and human development initiative द्वारा तैयार किया गया मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एमपीआई भी कहा जाता है, जारी किया गया है। जो रिपोर्ट में लगभग 41.5 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकालने का ऐतिहासिक कदम के संदर्भ में बताया गया और विश्व में लगभग 2030 तक गरीबी में जी रहे आबादी की संख्या आधी करने के सतत विकास लक्ष्य प्राप्त किया जा सकता है, जो हमारा एसडीजी गोल है, उससे भी प्राप्त करने में वर्ष 2030 तक यह कार्य करेगा। तो इससे संबंधित जो रिपोर्ट आया वो बहुत ही आने वाले, देखिए अभी बीपीएससी का मेंस होगा और बीपीएससी से मेंस यहाँ लगातार इस टॉपिक से प्रश्न पूछता है। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट हैं मेंस के, इस टॉपिक को बेहतर तरीके से कीजिएगा। इस पर सतत विकास लक्ष्य पर पहले भी क्वेश्चन बने हैं, डेवलपमेंट रिपोर्ट पर भी क्वेश्चन बना है यूएनडीपी पर, तो इस प्रकार से आप लोगों को देखना होगा। चलिए, भारत के संदर्भ, भारत ने भी पिछले डेढ़ दशक से बड़ी उपलब्धि हासिल की है। समृद्धि के लिए साधनों के दीपावली से पूर्व संयुक्त राष्ट्र एक रिपोर्ट के संदर्भ में सुखद तस्वीर है, जिसमें रिपोर्ट में बताता है कि 2005 से 2021 के बीच भारत में लगभग 41.5 करोड़ आबादी गरीबी रेखा से ऊपर आई है। तो देख सकते हैं 2005 के बाद से लेकर 2021 तक के आंकड़े को यहाँ इस रिपोर्ट में बताया गया, जिसमें लगभग 41.5 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आया है। तो यह भी एक बहुत ही सुखद हमारे लिए समाचार है कि हमारा वैश्विक परिदृश्य बदल रहा है। हालांकि हाल ही में 107 रैंक गरीबी भुखमरी सूचकांक में आया है, तो ये कहीं ना कहीं इसमें सुधार करने की ज़रूरत है और भी जो अंतर्राष्ट्रीय रूप से हमारा जो सहयोग है बढ़ाने की ज़रूरत है। देखिए अभी अभी भी कुछ चुनौतियां उस पर भी आप लोग जान लीजिए कि जैसे अभी भी 22.8 करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे है, जो देश में भारत के संदर्भ में जो जनसंख्या के लिहाज से अन्य देशों की तुलना में ज़्यादा है। रिपोर्ट में आशा जताई गई तो नीतिगत स्तर पर उठाए गए कदम इस दुष्चक्र को तोड़ने में सफल होगी। कुछ नीतिगत फैसले किए गए हैं, जैसे बहुत सी योजनाएं, जैसे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जिसमें अन्न दिया जा रहा है, महिलाओं के लिए उज्ज्वला योजना, इससे रिलेटेड देखिए सभी अम्ब्रेला योजना के रूप में काम करता है, जो सरकार के कार्य करते हुए एक योजना से बहुत से सब पार्ट को कवर किया जाता है। ज़रूरी नहीं गरीबी या भूखमरी को केवल भूखमरी के टारगेट को कवर करके, जैसे अन्न का उत्पादन, अन्न की पहुंच स्थापित करके भूखमरी को समाप्त किया जा सकता है। यह एक योजना से नहीं होगा, सभी योजनाओं के समग्र प्रयास से होता है। आप लोगों को मैंने पहले भी बताया है, आज भी मैं आप बता रहा हूँ, सरकार के जो भी हालिया कदम उठाए गए हैं वो कहीं ना कहीं गरीबी, भूखमरी को बेहतर करने के लिए अवसर प्रदान करते हैं, जिसमें 80 करोड़ लोगों को लगातार डेढ़ साल से सरकारें गरीब गरीब वर्ग वर्गों को मुफ्त अनाज दे रही है। तो कहीं ना कहीं भूखमरी और गरीबी को दुष्चक्र से निकलने का बेहतर परिणाम है। तो आंकड़े इस रूप से भी देखने को मिलता है। और भी बात हम लोग करेंगे विशेष रूप से, पहले न्यूज़ पर कवर करेंगे। पहले देखिए यहाँ कुछ कुछ आंकड़े आप लोग को दिए गए, उसे आप लोग देखिएगा। जैसे आंकड़े यहाँ क्या है, यह आप लोग के लिए एग्ज़ाम में बहुत ही उपयोगी होगा। जैसे यूएनडीपी गरीबी उन्मूलन की दिशा में भारत की प्रगति का अनुकरणीय बताया है, बहुत ही बेहतर कदम बताया है, जिसमें 27.5 करोड़ जनसंख्या वर्ष 2005 से 15-16 के बीच और 14 करोड़ आबादी 15-16 से लेकर 19-20 के बीच गरीबी दुष्चक्र से बाहर निकली है। तो यह बहुत ही कदम भारतीय सरकारों के द्वारा किया गया है। साथ ही साथ इक्कीस प्रतिशत, इक्कीस पॉइंट टू प्रतिशत देश में गरीबी क्षेत्रों क्षेत्रों में अभी ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी है। तो ये सब आंकड़े आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में काम देगा, मेंस के आंसर राइटिंग में, PT के स्तर पर तो काम देगा ही कि पूछ सकता है आपसे ग्रामीण क्षेत्रों में यूएनडीपी की हालिया रिपोर्ट के अनुसार कितनी प्रतिशत जन क्षेत्र गरीब है ग्रामीण क्षेत्रों में, तो इक्कीस पॉइंट टू प्रतिशत। इसी तरह शहरी आबादी में फाइव पॉइंट फाइव प्रतिशत गरीब है। इसके महिला संचालित इतने परिवार गरीब है जिसमें महिलाएं नेतृत्व करती है, उसमें उन्नीस पॉइंट फाइव प्रतिशत, उन्नीस पॉइंट सेवन प्रतिशत और पुरुषों द्वारा संचालित इतने परिवार में पंद्रह पॉइंट आपको नाइन प्रतिशत। तो इस इतने आपको आंकड़े इस रूप से भी देखने को मिल सकता है। प्रश्न का दायरा बहुत विस्तृत होता है, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। आप जिस पर उम्मीद नहीं करते हैं प्रश्न वहीं से क्रिएट किया जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा, इन सब आंकड़ों को छोड़ना नहीं है, वो अपने की नोट्स में शामिल कर लेना है। साथ ही 22.8 करोड़ लोग अभी भी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं। 9.7 करोड़ बच्चे अभी भी गरीबी दुष्चक्र में फंसे हुए भारत में। तो ये बहुत बड़ी संख्या है जिस पर सरकार लगातार प्रयास कर रही है और भी बेहतर प्रयास करने की ज़रूरत है। देखिए 3.4 करोड़ लोग पोषण, खाना और पकाने का ईंधन, स्वच्छता एवं आवास के पैमाने में भारत में गरीबों की संख्या देखी गई है, जहां पर उनको उपलब्धता नहीं मिली। सरकार लगातार प्रयास कर रही इन योजना, जैसे पोषण योजना के संदर्भ में, खाना पकाने के लिए उज्ज्वला योजना जिसमें गैस सब्सिडी दी गई है। हाल देखिए, सभी के पॉजिटिव और नेगेटिव पक्ष होते हैं, मैं कितनी बार आप लोग को बताया है, पर सरकार के अधिक पॉजिटिव संदर्भों को लेकर चलना है आपको। नेगेटिव है तो उसके तुलनात्मक अध्ययन करना है, तुलनात्मक सुझाव दे सकते हैं आप, पर सरकार क्योंकि एक एस्पिरेंट के तौर पर आप एक अधिकारी बनिएगा तो सरकार के पक्षों को मजबूतीकरण मजबूतीकरण के रूप में प्रस्तुत करना, मजबूत पक्ष के रूप में प्रस्तुत करना होगा। देखिए, साथ ही साथ कई राज्यों में तेज सुधार हुआ, जिसमें बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य गरीबी आबादी वाले राज्यों प्रदर्शन राष्ट्रीय स्तर से बेहतर रहा है। जैसे पाँच छः में बिहार में गरीबी संख्या लगभग सतहत्तर पॉइंट फोर प्रतिशत था। देखिए कितनी बड़ी संख्या दो हज़ार पाँच में छः में रही है और उन्नीस बीस में यह आंकड़ा दो हज़ार उन्नीस उन्नीस से इक्कीस के बीच के आंकड़े में अगर देख लिया जाए तो ये लगभग चौंतीस पॉइंट सेवन प्रतिशत, जो अभी भी समग्र बिहार, समग्र भारत में सबसे अधिक बिहार में गरीबी गरीबी में दुष्चक्र में फंसे लोग हैं। तो सरकारों को इसमें बेहतर प्रयास करने, देखिए हम आज उठे और सुबह इन समस्याओं का समाधान नहीं कर सकते, इसके लिए नीतिगत और संरचनात्मक योजनाओं को लागू धीरे-धीरे अंतराल में हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। हाँ, ये पाँच से दस साल के अंदर ये आंकड़े और भी न्यूनतम स्तर पर आ जाएगा। हम संपूर्ण गरीबी को नहीं ला सकते ना, जीरो गरीबी के लेवल पर नहीं आ सकते। देखिए गरीबी वो पैमाना है जिसमें जिसमें एक संपन्न वर्ग के अनुपात में अन्य लोगों की स्थिति का आकलन करता है, ठीक ना। तो ये विश्व में ऐसी प्रवृत्ति है। हाँ, जो भारत में गरीब के आंकड़े हैं वो आपको औसत मान लीजिए सौ रुपया है, तो अमेरिका में गरीबों के गरीब जब वहाँ पर हैं वहाँ पर उनका दस हज़ार डॉलर है, दस हज़ार डॉलर है, तो अंतर उसके अनुपात में होता है। ऐसा नहीं कि भारत में गरीबी है तो केवल विश्व में केवल भारत में ही गरीबी है, अमेरिका में गरीबी नहीं है, वहाँ भी गरीबी है। गरीबी का स्तर अनुपात अलग है। या वहाँ पर दस हज़ार डॉलर जिनके पास होगा वो जो से कम है तो मान लीजिए वो गरीब माने जाते हैं या गिने जाएंगे। पर भारत में मान लीजिए सौ रुपया जिनका मास रुपया है तो उन्हें गरीब माना जाएगा। अंतर अनुपात में होता है, नहीं कि संख्या में होता है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अब इस अनुपात में जितने लोग शामिल होते हैं उनको गरीबी रेखा के संदर्भ में समझाया जाता है और समझा जाता है। तो इस टर्मिनोलॉजी को आप लोग समझिएगा और इससे रिलेटेड सारे रिपोर्ट को मैं आज आपको एक वीडियो एनालिसिस कर दूंगा, या तो कोशिश करूंगा शाम के इवनिंग क्लास में आपको सारे इसके की फैक्ट को, की फैक्ट जो होंगे उस पर कवर करूं, क्योंकि अभी भी मैंने इसका अभी आधा ही रिपोर्ट पढ़ा हूं। तो देखिए सभी चीज़ों को पहले जब तक नहीं पढ़ लूँगा, सभी आंकड़ों को नहीं समझ लूँगा किस संदर्भ में यह रिपोर्ट किस बिंदु को स्पष्ट करता, तो उसके संबंध में व्याख्याएं करना उचित नहीं होगा। इसलिए मैंने वेट एंड वॉच, क्योंकि बहुत लंबा विस्तृत रिपोर्ट होता है ये सब, तो सभी सूक्ष्म पहलुओं को देखना होता है, तो वेट एंड वॉच करिए आप लोग। तो हम लोग इस पर समग्र रूप से बात करेंगे। फिलहाल जो पेपर में दिया है उसे आप लोग की नोट्स के तौर पर शामिल कीजिएगा और अपने पेज को थोड़ा सा कुछ पेज तक खाली रख दीजिए, एक दो पेज खाली रखिएगा तो जाके अगला न्यूज़ का की नोट्स बनाइएगा, ताकि जब एनालिसिस हो जाए वीडियो का तो उसी पेज में आप लोग इस की नोट्स को शामिल कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए एक और भी आप लोग केस स्टडी के तौर पर इसे यूज़ कर सकते हैं। भ्रष्टाचार के मामले में अगर प्रशासनिक भ्रष्टाचार से संबंधित एक सिक्स फोर के पेपर में पूछे तो आप लोग इसे ज़रूर शामिल कर सकते हैं, जिसमें रेलवे के जो I R F C जो हैं के सी एम डी अमिताभ बनर्जी को बर्खास्त कर दिया गया है, क्योंकि कुछ मामले थे, दुरुपयोग के मामले थे, भ्रष्टाचार और अपने पद के दुरुपयोग के आरोप में घिरे सार्वजनिक उपक्रम इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीएमडी अमिताभ बनर्जी को बर्खास्त कर दिया गया। और देखिए इस प्रकार के भ्रष्टाचार के जब भी मामले आते हैं तो केस स्टडी के तौर पर आप इसे यूज़ कीजिएगा कि प्रशासनिक भ्रष्टाचार के संदर्भ में अगर प्रश्न पूछ रहा है तो उसमें देखिए बेसिक स्ट्रक्चर चीज़ लिखने तो ज़रूरी है, पर वर्तमान संदर्भ में चीज़ों को केस स्टडी के तौर पर अगर आप शामिल कर लेते हैं तो देखिए होगा क्या, आंसर इम्प्रूव इम्प्रूव हो जाता है और आंसर समसामयिकी रूप से जुड़ा हुआ महसूस होता है। ऐसा नहीं कि आप किसी किताब को पढ़कर आगे लिख दिए आंसर, तो ऐसा कभी मत कीजिएगा। कम से कम एच जो, जो पेपर फोर है उस संदर्भ में। तो इनके मामले में बस आपको याद रखना है कि इनके उदाहरण आपको वहाँ प्रस्तुत करना है, इसके बारे में लिखना नहीं क्या-क्या मामला था, बस याद रखिएगा दुष्कर्म, दुरुपयोग, भ्रष्टाचार और अपने पद के दुरुपयोग के संदर्भ में इन्हें सार्वजनिक कंपनी जो फाइनेंस कॉरपोरेशन है रेलवे का, उससे इन्हें बर्खास्त कर दिया गया। तो एग्जाम्पल के तौर पर इसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए आप लोग चीज़ों को ना उस रूप से समझने की कोशिश कीजिए जो परीक्षा उपयोगी, परीक्षा में किन किन हम चीज़ों को संदर्भित रूप से उपयोग कर सकते हैं उसके संदर्भ को समझिए, किस बिंदु के स्तर तक हम उसे उपयोग कर सकते हैं उसे समझिए, और किस न्यूज़ की सीमा क्या है ये भी आप लोग समझिएगा। ऐसा नहीं कि किसी न्यूज़ के असीमित प्रयोग पर आप लोग बल दे दीजिए कि उसके सभी पार्ट को अपने आंसर राइटिंग में लिखना शुरू कर दीजिए, ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। मैंने जब की नोट्स कैसे बनाना उसमें भी आपको मैंने बताया था कि सीमा बहुत ज़रूरी है किसी भी विषय वस्तु के लिए। सीमा अगर आप तय करना सीख जाते हैं तो आपके आंसर इम्प्रूविंग आंसर राइटिंग में इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाता है। कि मान लीजिए आपसे पूछा जा रहा है कि भारत चीन, भारत चीन ताइवान संबंध, ताइवान संबंध, तो इसका मतलब बिल्कुल यह नहीं है कि पूरे विश्व के संदर्भ में ताइवान जो हालिया घटना, चीन ताइवान हालिया घटना हुआ तो वैश्विक परिदृश्य को स्पष्ट करने लगे। हाँ, इसके कम से कम न्यूनतम पार्ट को आप ज़रूर स्पष्ट करते हुए वैश्विक संदर्भ में कर सकते हैं, पर फोकस आपका भारत, चीन और ताइवान के इर्द गिर्द होना चाहिए। अगर केवल चीन और ताइवान के संबंध के संदर्भ में बात करता है तो जाके आपको चीन ताइवान के दृश्य में ही चीज़ों को देखना और समझने की ज़रूरत है। तो सीमा आप लोग तय ज़रूर कीजिए किसी भी टॉपिक का, किस न्यूज़ को हम किस रूप से उपयोग कर सकेंगे, यह बहुत ही ज़रूरी होगा। देखिए ये पेपर थ्री में भी आपको ये टॉपिक काम देगा, हालांकि मैंने यह टॉपिक लिखना भूल गया है, भूल गया हूँ। तो जीएस पेपर जो तीन है उसमें स्वदेशीकरण जो है प्रौद्योगिकी का, उससे संबंधित टॉपिक में यह कवर करेगा, तो आप उसे देख लीजिएगा। हालांकि मुझे लगता है कि नोट्स में मैंने लिखा होगा, देखिए यहाँ पर मैंने लिखा भी है पर ऊपर हेडलाइन में नहीं लिखा हूँ, तो आप लोग थोड़ा सा कवर कर लीजिएगा। देखिए रूसी कंपनी जो है हाल ही में पिछले कुछ वर्षों से आपको उन्नीस के डाटा के अनुसार यह भारत में एक फैक्ट्री लगाई है जो भारत में एक के दो हज़ार तीन, दो, दो सौ तीन का जो, सॉरी कुछ चीज़ें मुझे याद आ गई थी इसलिए मैं थोड़ा सा चुप हो गया था। हाँ चलिए सही है, मैं जो सोच रहा हूँ वो सही है, मैं सोचा किसी और संदर्भ में बातें हुई है। तो दो हज़ार दो सौ तीन जो है ए के असाल्ट राइफल के निर्माण की जो फैक्ट्री स्थापित की गई दो हज़ार तीन में, यह अमेठी में स्थापित की गई है। तो देखिए इसे न्यूज़ आप लोग याद रखिएगा, ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट हो गया है समझने की, क्यों मैं इस पर न्यूज़ कवर कर रहा हूँ। आने वाले समय में इससे प्रश्न आपको PT के स्तर पर, मेंस के स्तर पर देखने को मिलेगा। क्यों कि देखिए यहाँ पर पहले हम बात करते हैं असाल्ट राइफल निर्माण में साल के अंत तक शुरू हो जाएगा। रूस कंपनी रोसो बोरो नेक्सपोर्ट नाम की एक कंपनी है, रूस की कंपनी है, जो रूस की सरकारी कंपनी रोस्टेक स्टेट कॉरपोरेशन की सहायक कंपनी है। तो देखिए जब रा, राफेल आया था ना, उससे संबंधित प्रश्न आपको पूछा गया था, तो इस प्रकार से भी आपको प्रश्न पूछ सकता है, तो आप इस संदर्भ में भी चीज़ों को कवर कीजिएगा। ये वर्ष दो हज़ार उन्नीस में संयुक्त उद्यम लगाने के लिए समझौता किया था भारत के कंपनी के साथ, और अमेठी ज़िले के कोरवा में, कोरवा में क्लासनिकोव असाल्ट राइफल एम के दो थ्री निर्माण का फैक्ट्री लगाई है और जिसका उत्पादन इस वर्ष के अंत तक शुरू हो जाएगा।
अब ये देखिए, भारत जो कंपनी, जो रूसी कंपनी है, उसने यह स्पष्ट किया है कि यह भारत सरकार के मेक इंडिया कार्यक्रम को लेकर प्रतिबद्ध है। अर्थात यहाँ के जो लोकल एसेट है उसका उपयोग करके इस राइफल का निर्माण किया जाएगा। यह ही, यह बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कि कोई विदेशी कंपनी अपने हथियारों का निर्माण भारतीय संदर्भ में कर रही है, तो भारतीय हथियारों का स्वदेशीकरण एक कॉन्सेप्ट है या प्रौद्योगिकी का स्वदेशीकरण कॉन्सेप्ट है, उसके संदर्भ में टॉपिक को कवर करेगा। तो आप लोग इसे ज़रूर देखिएगा और ध्यान रखिएगा। अभी हाल ही में भारत निर्माण केंद्र से दुनिया और दूसरे देशों में राइफलों के निर्यात करने का उद्देश्य इस असाल्ट राइफल से 203 से ए के 203 याद रखिएगा। और अभी हाल ही में डिफ, डिफेंस इंडिया 2022 का हिस्सा लेने के लिए जो कंपनी के जो ओनर सीईओ हैं वो आए हैं। और 18 से 21 अक्टूबर तक चलने वाला रक्षा तो बेहद प्रतिष्ठित जो एक्सपो चल रहा है डिफेंस एक्स गांधीनगर में, गुजरात के गांधीनगर में डिफेंस एक्स इंडिया 2022 चल रहा है। इसको डिफेंस एक्सपो बोला जाता है या डिफेंसो भी बोला जाता है, अलग अलग नामकरण। तो याद रखिएगा, डिफेंस एक्सपो याद भी रखिएगा आप लोग तो समझ जाइएगा चीज़ों को। तो ये 18 से 21 अक्टूबर तक चल रहा है। रक्षा रक्षा क्षेत्र में बेहद ही प्रतिष्ठित, ये सभी विश्व के सभी देश इसमें शामिल लेते हैं अपने रक्षा उपकरणों के संदर्भ में। तो यहाँ पर देखिए बात है कि ये छोटे से राइफल ने क्या चीज़ों को बदलाव लेकर आएगा, यह सबसे इम्पोर्टेंट है। क्यों इतना इम्पोर्टेंट दे रहा हूँ मैं इन इस असाल्ट राइफल के संदर्भ में। तो चीज़ें अभी देखिए मैं आपको बताता हूँ की नोट्स के संदर्भ में, तो चीज़ें आप समझ जाएंगे। स्थिति क्या रही है हथियारों के संदर्भ में, ये आप पहले जानिए। तो निजी क्षेत्र का निर्यात सत्तर प्रतिशत हिस्सा था, जबकि सार्वजनिक क्षेत्र के फर्म बा, बाकी के लिए उत्तरदायी था, अर्थात तीस प्रतिशत सार्वजनिक उपकरण हथियारों का निर्यात करते थे। अब निजी क्षेत्र निर्यात के संदर्भ में ये मत समझ लीजिएगा कि निजी लोग बड़े-बड़े हथियार लेके घूम घूम रहे हैं, ये पीपी मोड पर प्राइवेट पार्टनरशिप के संदर्भ में चीज़ें की जाती है। वर्ष पूर्व में निजी क्षेत्र का नब्बे प्रतिशत हिस्सा हुआ करता था, लेकिन अब रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र में इकाइयाँ हिस्सा बढ़ा। सार्वजनिक जो रक्षा उपकरण होते हैं जैसे डीआरडीओ, रक्षा मंत्रालय, तो इस प्रकार से सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां हिस्सेदारी बढ़ी है। हाल के वर्षों में अमेरिका से भारत के रक्षा आयात का भी बढ़े हैं और भारतीय कंपनी तेज़ी से अमेरिकी रक्षा कंपनियों की आपूर्ति श्रृंखला का हिस्सा बन रही है। तो ये सब स्थिति पहले रही है, वर्तमान में क्या चीज़ें हो रही है तो चलिए हम लोग देखते हैं। रक्षा निर्यात को बढ़ावा देने तो हालिया प्रयास क्या किए गए हैं। जनवरी 2022 का यह आंकड़ा है, याद रखिएगा। भारत ने ब्रह्मोस सुपर क्रूज मिसाइल तट आधारित एंटी शिफ्ट संस्करण, याद रखिएगा इसे, ब्रह्मोस सुपर क्रूज मिसाइल के तट अंतर्राष्ट्रीय एंटी शिफ्ट संस्करण के तीन बैटरियों की आपूर्ति के लिए फिलीपींस के साथ भारत ने लगभग तीन पॉइंट नाइन सिक्स मिलियन अमेरिकी डॉलर की समझौता की। कितनी बड़ी राशि है सोच के देखिएगा। जो सबसे बड़ा रक्षा निर्यात के आदेश हैं। तो ऐसा भारत, भारत पहले किसी देश से खरीदता था, पर हालिया कुछ निर्देश 2020 के बाद कुछ कदम ऐसे उठाए गए हैं जिसके बाद भारत अपने प्रोडक्ट्स को विश्व के स्थल पर लगभग 30 देशों को बेच रहा है, वहाँ पर निर्यात कर रहा है। तो यह सबसे इम्पोर्टेंट है। तो ये चीज़ें आप लोग समझिएगा कितना बड़ा बदलाव देखने को। देखिए 180 डिग्री का बदलाव भारतीय रक्षा क्षेत्र में देखने को मिल गया। पहले भी बहुत सी चीज़ें हुई थी, पर इतनी बड़ी राशि का ऑर्डर ब्रह्मोस के संदर्भ में देना और 3 बैटरियों के संदर्भ में देना, कहीं ना कहीं ये टर्निंग पॉइंट 180 डिग्री लेकर आएगा। साथ ही साथ देखिए, भारत विगत 2 वर्षों में 310 विभिन्न हथियारों और प्रणालियों के चरणबद्ध आयात प्रतिबंध लगाया है, लगाने के कारगर स्थिति में। और इस पर लगातार मैंने आपको वीडियो भी कवर किया, आप लोग देखे होंगे पहले के प्लेलिस्ट में। जिन्होंने नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए ताकि चीज़ें और भी स्पष्ट हो सके, जिससे निर्यात को बढ़ावा देने मदद मिलेगी। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अगर हम लोग आयात कम करते हैं, इसका मतलब हमारे यहाँ उत्पादन हो रहा है तो ही तो हम आयात कम करना चाहते हैं। तो उत्पादन जब हो रहा है तो उसको हम अन्य अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में भी तो बेचने का प्रयास करेंगे, और राष्ट्रीय क्षेत्र जो ज़रूरतें हैं वो तो पूरा होगा ही। तो ये चीज़ें आप समझिएगा, अपने देश में निर्यात करने से फ़ायदा क्या होता है। विदेशी मुद्रा हमें प्राप्त होती है, विश्व में एक सशक्त स्थान हमें प्राप्त होता है। अमेरिका रूस का क्यों इतना दबदबा है, आप कभी सोचे हैं? और सब पार्ट तो सही है, केवल रक्षा प्रौद्योगिकी के संदर्भ में इन्होंने इतना विकास कर लिया है कि कोई भी विश्व का अन्य राष्ट्र अगर उनको हथियार चाहिए तो इन दो राष्ट्रों के संदर्भ पहले देखेगा, उसके बाद ही कई अन्य जैसे फ्रांस हुआ, इजराइल हुआ, अन्य राष्ट्रों की ओर जाएगा। हालांकि हर हर देश के कुछ जैसे इजराइल, फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, चीन, सभी के अपने अपने एसेट हैं, किसी किसी पार्ट में बहुत बेहतर काम किए हैं, पर समग्र अगर हथियार की बात की जाए तो इन दो राष्ट्रों को लोग पहले सबसे पहले वरीयता देता है। इसके पीछे मूल मकसद यही है कि इन राष्ट्रों ने अपने हथियारों को इतना उन्नत बना लिया है कि लोगों के पास मजबूरी है। अब मान लीजिए, मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, इंडिया पाकिस्तान के संदर्भ में ही समझिए। अमेरिका ने पाकिस्तान को कुछ हथियार अगर अभी आज सप्लाई करता है तो भारत के पास मजबूरी है कि उससे उन्नत हथियार का सब आयात किसी देश के साथ करे, या तो अमेरिका के साथ करेगा इसके, या तो इसके समकक्ष कोई ऐसा हथियार होगा जो उसके विरुद्ध में होगा तो आप उस देश से करेगा, वो रूस से करे, इजराइल से करे, फ्रांस से करे या किसी देश से करे। तो सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पर देशों के पास मजबूरी हो जाती है। कोई देश अगर किसी देश को उन्नत हथियार दे रहा था तो उससे अपग्रेड हथियार का निर्यात करना किसी देश के, आय, सॉरी, आयात करना किसी देश के साथ, ये सबसे इम्पोर्टेंट हो जाएगा, हो जाता है। जैसे आप इस मामले में सम-, समझ सकते हैं, भारत ने एस फोर हंड्रेड खरीदा ना, जैसे ही रूस से खरीदता है तो भारत और जो भू भारतीय उपमहाद्वीप है उसमें हलचल पैदा हो गया। चीन के समय से ऐसी समस्या आने लगी, इस, इसके, इसके बिहाफ में उसके पास कोई ऐसा हथियार नहीं है जो इसका काउंटर कर सके। तो हाल ही में चीन ने नए अपग्रेड में एस फोर, फोर हंड्रेड के अपग्रेडेशन में कुछ नए हथियार का सृजन किया है। तो देखिए होता क्या है, इससे होड़ भी मच जाती है। और देखिए यहाँ पर समस्या ये है ना, सबको आंतरिक सुरक्षा और बाह्य सुरक्षा सीमों, सीमा के सुरक्षा करने की प्रतिबद्धता होती है, राष्ट्रीय हित होते हैं, उसी के संदर्भ में ये सब सभी चीज़ें होती है। तो जब भारत अपने हथियार को उन्नत बनाएगा ना, जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल विश्व में डिमांड अभी चल रहा है, यहाँ तक कि बहुत से ऐसे भारतीय हथियार जिसे अमेरिका ने भी खरीदने की इच्छा जाहिर की है। तो समझ सकते हैं कि जिस पार्ट में हम लोग मजबूत हैं उस क्षेत्र में हमारा भी डिमांड बढ़ेगा, तो हम भी इस स्थिति में आएंगे, कोई राष्ट्र हमसे हथियार खरीदने के लिए प्रतिबद्ध होगा। मैं आगे चर्चा करूंगा तीस राष्ट्र कौन है ऐसे जो हमसे हथियार खरीदने के लिए प्रतिबद्ध। हालांकि राष्ट्र की संख्या अभी कम है, पर आने वाले समय में बहुत बढ़ेगी। तो यहाँ पर इन चीज़ों को समझना है। इन हथियारों और प्लेटफॉर्मों का अगले पाँच से छः वर्षों कई चरणों में स्वदेशीकरण किया जाए। जितने भी हथियार हैं उसका स्वदेशीकरण करने का प्रयास किया जा रहा है। अभी तीन सौ दस हथियारों का जो संदर्भित आंकड़ा दिया गया वो है। साथ ही साथ निजी क्षेत्र में बढ़ी हुई भागीदारी रक्षा निर्यात की पर्याप्त वृद्धि भी कर रही है। ये भी आप लोगों को समझना है कि पर्याप्त वृद्धि हो रही है रक्षा निर्यात में। भारत का रक्षा निर्यात क्या है ये समझिए। सबसे पहले रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए रक्षा, रक्षा निर्यात सरकार के अभियान का प्रमुख स्तंभ है या प्रमुख भाग है। तीस से अधिक देश वर्तमान में समझिए भारतीय रक्षा कंपनियों ने इटली, मालदीव, श्रीलंका, रूस, फ्रांस, नेपाल, मॉरिशस, श्रीलंका, देखिए श्रीलंका दो दो बार हो गया, कोई दिक्कत नहीं, इजराइल, मिस्र, संयुक्त राज्य अमेरिका, अमीरात, Bhutan, Ethiopia, Saudi Arab, Philippines, Poland, Spain जैसे देशों को हथियार उपकरणों का निर्यात किया है। हालांकि अभी देखिए रूस को छोड़कर अभी कि अमेरिका का नाम या उस प्रकार के जैसे संदर्भित देश है उनका नाम नहीं आया है, पर इच्छा अमेरिका ने भी जाहिर किया है। तो आने वाले समय में हम और भी बेहतर स्थिति में आएंगे। तो इन देशों को भारतीय रक्षा निर्यात हो रहे, रक्षा उपकरण निर्यात किए जा रहे हैं। निर्यात में व्यक्तिगत सुरक्षा सामग्री है, रक्षा इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है, इंजीनियरिंग यांत्रिक उपकरण है, अपतटीय गश्ती जहाज है, हल्के उन्नत हेलीकॉप्टर है, जो एवने ये एविनोइक सूट होता है, जो हथियारबद्ध सूट, सूट होता है, उसका रेडियो सिस्टम, रडार सिस्टम सभी का निर्यात इन देशों को किया जा रहा है। सभी के अलग अलग डिमांड है, हम प्रोडक्ट के रूप में इन्हें ही अभी निर्यात कर रहे हैं।
अभी बड़े-बड़े हथियार हम लोग निर्यात नहीं कर रहे हैं। एक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल है जिसको निर्यात हाल ही में फिलीपींस जैसे देशों ने डिमांड किया है। तो ये सब देखिए हम लोग और भी अपग्रेड होंगे। अब एकाएक तो चीज़ें नहीं हो सकती है, पर धीरे-धीरे हम लोग और भी इम्प्रूवमेंट लेकर आएंगे। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च जिसे SIPRI कहा जाता है, S I P R I, इसका रिपोर्ट जब भी आएगा तो आप लोग बेहतर तरीके से उसे कवर कीजिएगा। प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है। उनके अनुसार 2015-19 के लिए प्रमुख हथियार निर्यातकों की सूची में भारत का 23वां स्थान है। देखिए ऑथराइज्ड एक सौ तिरानवे देश हैं जिसमें आपको 23वें स्थान पर जी यूएनओ में जो सूचीबद्ध राष्ट्रों की सूची है उसकी मैं संख्या बता रहा हूँ ऑथराइज्ड, और इसे बहुत से 205 से अधिक देश हैं, पर दो सौ तिरानवे मान्यता प्राप्त देश जो यूएनओ में हैं उनमें से तेईसवां स्थान भारत का प्राप्त है इस निर्यात नीति के संदर्भ में। जो हम वैश्विक सहयोग जितना कर रहे हैं वैश्विक हथियारों का, उसमें केवल zero point one, zero point one seven प्रतिशत ही निर्यात करते हैं तो तेईसवें स्थान पर। सोच लीजिए अगर 2 से 3-5 प्रतिशत आ गए तो हम कितने रैंक पर आए, अंडर 5 रैंकिंग में आ जाएंगे। तो यह धीरे-धीरे प्राप्त होगा। आ, वर्ष 2024 तक भारत 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का रक्षा निर्यात का लक्ष्य रखा है। ध्यान रखिएगा 2024 के अंत तक 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर, ये भी आप लोग नोट याद रखिएगा। यहाँ पर भारत, भारत के रक्षा निर्यात निराशाजनक प्रदर्शन का कारण क्या है, जो 0.17% है। कारण यह है कि भारत, भारत के रक्षा मंत्रालय के पास अब भी, अब तक निर्यात के लिए कोई समर्पित एजेंसी नहीं है। जैसे इसरो में एक समर्पित एजेंसी बनाई गई है एक प्राइवेट पार्टनरशिप के संदर्भ में, वो जो केवल उसका काम यही है कि ग्राहकों का चयन करना, ग्राहकों के उपयोगी एक, अ, संरचना को डेवलप करना, डिमांड्स क्रिएट करना और इसरो के डिमांड, अ, बताना और इसरो उसके अनुसार काम करके उपग्रहों को लॉन्चिंग करती है। तो हाल ही में देखे होंगे विश्व के सबसे बड़े, उम, समूह के साथ इसरो ने काम किया, एक साथ सबसे ज़्यादा लॉन्च किया, जिसमें भारत के उपकरण कम थे, विदेशियों के ज़्यादा थे। वो इस संदर्भ में समझिएगा कि एक ऐसी समर्पित एजेंसी होनी चाहिए जिसका केवल काम है कि विश्व के बाज़ार का टोह लगाना और उसके अनुसार भारतीय उपकरण का उत्पादन करना, जैसे अमेरिका, रूस, फ्रांस, इजराइल सभी देश के एजेंसियां करती है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि आ, भारत सरकार को इस संदर्भ में कार्य करने की ज़रूरत है। बाकी चीज़ें तो हैं ही, पर यहाँ बहुत सी चीज़ें उभर कर सामने आती, ये भी देखने का एक है। रक्षा क्षेत्र से संबंधित पहल क्या की गई ये भी याद रखिएगा। सबसे इम्पोर्टेंट पहल जो पूर्व में बहुत से पहले की गई है पर वर्तमान के संदर्भ में याद रखिए, यहीं से टर्निंग पॉइंट 180 डिग्री हुआ है हमारे रक्षा उपकरणों के निर्यात। जहां हम आयातक हुआ करते थे वहां से निर्यातक होना शुरू हो गए। तो रक्षा उत्पादन निर्यात संवर्धन नीति 2020 याद रखिएगा। यह प्रश्न आपसे पूछा भी गया है।
Defence production and export promotion policy, जिसे DPEPP बोला जाता है, इसे याद रखिएगा, जब भी निर्यात के संदर्भ में आएगा प्रश्न आपसे पूछा जाएगा यहाँ से। तो आत्मनिर्भरता और निर्यात के लिए देश के उत्पादन की क्षमता केंद्रित, संरक्षित और महत्वपूर्ण रूप से बल प्रदान करने के व्यापक मार्गदर्शन दस्तावेज के रूप में यह परिकल्पित है या स्पष्ट करता है। पहली बार ऐसा हुआ है किसी सरकार ने किसी वस्तु का आयात पर खुद प्रतिबंध लगाया है। देखिए, भारत में पहली बार ऐसी कोई सरकार आई इतनी डिसीजन मेकिंग निर्णय लिया है जहां पर रक्षा क्षेत्र में लोग अपने आप को सशक्त करने के लिए आयात पर बल देते हैं कि हमारे पास उच्च से उच्च टेक्नोलॉजी हो, पर वहाँ पर भारत सरकार ने, वर्तमान भारत सरकार ने आयात के खुद प्रतिबंध लगाई गई है और टारगेटेड प्रतिबंध लगाया है, जिसमें उसके बाद एवं उसके बिहाफ में भारत सरकार आपको स्वदेशी उपकरणों को सशक्त बनाने का भी प्रयास कर रही है। तो कुछ टारगेटेड जैसे 301 का भी आंकड़ा दिया गया और भी यह संख्या बढ़ती जाएगी जिसका आयात प्रतिबंधित किया गया है। तो धीरे धीरे हम लोग चीज़ें देखिए, पहले 108 आया, 101 आया, फिर 108 वस्तु, दो सकारात्मक स्वदेशीकरण सूचियां जारी कर दी गई है, जिसकी रेंज प्लेटफॉर्मों से लेकर हथियार प्रणालियों तक, सेंसर से लेकर अधिकतम वस्तुओं तक सीमित की गई है। तो ध्यान रखिएगा, लगातार इसमें आपको प्रयास देखने को मिल जाएंगे भारत सरकार के द्वारा। और आने वाले एक से दो वर्ष के लिए ये बहुत ही वीवीआई प्रश्न होगा, क्योंकि भारत सरकार ने वो काम किया जो विश्व में किसी ने नहीं किया। कोई भी देश अपने आ, आयात नीति में में बदलाव नहीं किया अभी तक। ध्यान रखिएगा, अपने हथियार के आयात नीति में बदलाव नहीं किया है। सभी चाहते हैं कि हम उच्च क्वालिटी के हथियारों को अपने जखीरे में शामिल करें, पर भारत यह चाह रहा है कि अपने स्वदेशी हथियारों का जखीरा बनाए और उसका एक उपयोग रणनीतिक तौर पर किया जाए। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट 180 डिग्री का निर्णय है भारत सरकार का 2020 के बाद। तो आने वाले समय के लिए आप लोग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट। जब भी आपसे इंटरव्यू में प्रश्न पूछे तो जो टर्मिनोलॉजी मैं बता रहा हूँ 2020 180 डिग्री का, तो ये कॉन्सेप्ट ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यूट्यूब चैनल को। व्हाट्सएप लिंक आप, मैं व्हाट्सएप का क्या नाम लूँ अब आपको, मैं दो तीन दिनों से बहुत परेशान हूँ साइबर सेल साइबर सेल के संदर्भ में। आप लोगों को बहुत से स्टूडेंट को पता होगा।
कुछ अराजक तत्व ने मुझे परेशान किया है, पर कोई बात नहीं, जीवन का यह सब पार्ट होता है। मैं वहाँ से उभर कर फिर से बेहतर मजबूत स्थिति में आऊँगा। हालांकि मैंने साइबर सेल को नोटिफाई कर दिया हूँ, फिर भी जीवन में कुछ परेशानियाँ तो होती हैं। तब तक आप लोग चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। संख्या जो दस हज़ार का टारगेट है उसे पूरा करने में जल्द से जल्द सहयोग कीजिए, ताकि हम लोग स्मार्ट जो टीवी क्लासेज होती हैं उसमें हम लोग आएँ और आपसे बेहतर न्यूज़ एनालिसिस करें, क्योंकि देखिए उस पर व्यापक रूप से हम लोग और भी बेहतर न्यूज़ एनालिसिस कर सकते हैं। क्योंकि अभी मैं आप लोगों को रिकॉर्डेड दे रहा हूँ, रिकॉर्डेड चीज़ें कर रहा हूँ, यहाँ पर सीमित है, यहाँ पर मैं स्लाइड को बैक आकर काम नहीं कर सकता हूँ, पर वहाँ पर ऑनलाइन स्मार्ट क्लासेस में असीमित दायरा मेरा बढ़ जाएगा, मैं बहुत सी चीज़ें आपको समझा सकता हूँ। तो जितनी जल्दी हो सके आप लोग चैनल को शेयर कीजिए, लो, लोगों को प्रमोट कीजिए। दस हज़ार संख्या जैसे ही होगी हम लोग स्मार्ट क्लासेज में आ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए यहीं पर निर्यात नीति, देखिए ऊपर का भी जो टॉपिक था उसको इससे जोड़ के देखिएगा। 2000 UPSC के जीएस पेपर थर्ड में प्रौद्योगिकी का स्वदेशीकरण किया जा रहा है, जो आठ गुना उछाल हुई है। तो जो ऊपर मैंने बात किया उसको और इस न्यूज़ को दोनों को टैली करके देख लेना है। इसमें देखिए अमेरिकी निर्यात का जो मैं बात कर रहा था, देखिए यहाँ पर नई दिल्ली में मंगलवार को अहम बैठक होने जा रही है, जिसमें अफ्रीकी अफ्रीका में रक्षा निर्यात के लिए नए साझेदार खोजने पर विशेष ध्यान देगी। हालांकि भारत पहले भी अफ्रीका में कई देशों के साथ निर्यात कर रहा है। इसके साथ देखिए एशिया में Malaysia, Sri Lanka, Bangladesh, Europe, Belgium, पश्चिमी एशिया में तुर्की, जिसे पहले तुर्की बोला जाता था, मिस्र, ओमान, इजराइल, अफ्रीका में Kenya, Nigeria, Latin America, Chile आदि देश के साथ भारत रक्षा उपकरण साझा करता है। और स्टॉकहोम पीस की बात जो मैंने बोला था, जिसके आंकड़ा देखिए पंद्रह सोलह सौ उपकरण सभी पर आंकड़ा मैंने अभी आप लोगों को बात की, बस इस आंकड़े को आप लोग ऐड कर लीजिएगा। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में पहली तिमाही में भारत ने तेरह सौ सतासी करोड़ रक्षा संबंधित सामग्री का निर्यात किया है और दो हज़ार इक्कीस बाईस में रक्षा निर्यात के आंकड़े बारह हज़ार एक सौ पचासी करोड़ पार कर गया है और अब तक सर्वाधिक जो 2020-21 की तुलना में इसमें चौवन पॉइंट बारह प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण आंकड़ा है। जो पूर्व का न्यूज़ है उसमें आप लोग समझिएगा, इसको ऐड करके ही देखिएगा तो जाके चीज़ें समझ में आएगी। जो चीज़ें मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया जस्ट उसके साथ। और ये आंकड़े देखिए, रक्षा आठ गुना वृद्धि हुई है और इस सभी आंकड़ों पर विशेष रूप से नज़र रखिएगा। और रक्षा सामग्री जो इन स्वदेशी कंपनी से रक्षा सामग्री खरीद, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की मंजूरी और एच ए एल हाल जिसको बोला जाता है उस और डिफेंस की अन्य स्वदेशी कंपनियों को प्रोत्साहन देने के लिए उठाया गया रक्षा नीतिगत पहल की छवि बदली है। तो जो चर्चा मैं पहले करा हूँ उसे ही आप लोग देख लीजिएगा। चलिए ब्रह्मोस के क्षेत्र में रक्षा संतुलन भी बढ़ रही है, जिसमें डिमांड इसका बढ़ रहा है, तो सभी पर आंकड़े दिया गया। फिलीपींस के बाद इंडोनेशिया और वियतनाम में भी मिसाइल की रुचि बढ़ाई है। तो जैसे मैंने फिलीपींस की चर्चा की थी, इससे संबंधित आपको चीज़ों यहाँ पर कवर कर दिया गया है, तो हम लोग बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। हालांकि ब्रह्मोस के संदर्भ में पहले भी मैंने बात किया हूँ, तो इसलिए मैं इस न्यूज़ को कवर न करके उस न्यूज़ ऊपर वाले न्यूज़ को ज़्यादा बेहतर तरजीह दिया ताकि चीज़ें समझ सके। देखिए हाल ही में इंटरपोल पर मैंने चर्चा आप लोगों को न्यूज़ एनालिसिस किया, जैसे नोटिस के बारे में आप लोगों को चर्चा किया था ना, red notice, blue notice, white notice, yellow notice, सभी पर चर्चा किया। देखिए उसी में रेड नोटिस के संदर्भ में कुछ बातें आई है। तो देखिए कोई न्यूज़ कैसे कवरअप होता है ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए खालिस्तान समर्थक आतंकी पन्नू के विरुद्ध रेड कॉर्नर नोटिस जारी नहीं करने का इंटरपोल ने जानकारी दी है। तो देखिए इंटरपोल का इसके संबंध में कहना यह है कि जो इंटरपोल के भी महासचिव जो है जर्नेक स्टाक, उस खालिस्तान समर्थक आतंकी जो गुरपतवंत सिंह पन्नू के खिलाफ रेड कॉर्नर जारी नहीं करने के फैसले के उनके अनुसार रेड कॉर्नर नोटिस जारी करने के लिए इंटरपोल के नियम के कायदे हैं। इसके तहत किसी भी राजनीतिक, सैनिक या धार्मिक नस्ली मामलों के नोटिस जारी नहीं किए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर समझिएगा, जो रेड नोटिस आप लोगों को पहले पढ़ाया गया, ये हो सकता है मैं आपको लास्ट सितंबर माह में शायद इंटरपोल के संदर्भ में चर्चा किया था, तो आप इस वीडियो को जाके देख लीजिएगा, उससे रिलेटेड न्यूज़ आपको यहाँ पर कवर कर लेना है वहाँ से जोड़कर। देखिए यहाँ पर हाल ही में बैठक होने वाली है इंटरनेल का, इंटर, इंटरपोल का महासभा का उद्घाटन करेंगे। इसमें चार दिवसीय महासभा समापन भाषण केंद्रीय मंत्री अमित शाह देंगे। तो सभी पर चर्चा पहले किया जा रहा है। देखिए inter, Interpol international criminal police organisation की नब्बे बैठक, जो नाइनवी बैठक है, नब्बे बैठक, वहाँ पर महासभा का बैठक भारत में होने वाला है इस साल, तो ये भी आपको चर्चा में रहेगा, तो इसे कवर करना है। पीटी ओरिएंट तो कम से कम रहेगा ही। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए क्यों बोला जाता है बिहार सौ पर एक, बिहारी सौ पर भारी, तो आप इस न्यूज़ से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। इस बिहार के लोगों के पास जो है ना समस्याओं के समाधान करने की जो चतुरता होती है ना, वो ऊंची क्वालिटी की होती है, जो कोई नहीं सोचता वो बिहारियों लोगों के द्वारा सोचा जाता है। देखिए एक दुष्कर्म के मामले में एक बेटे के सज़ा से बचाने के लिए पिता ने क्या किया। देखिए इसके दुष्कर्म के मामले के बहुत से आयाम हैं जिस पर मैंने पहले भी चर्चा कर चुका हूँ। इसके बहुत से पॉजिटिव नेगेटिव इम्पैक्ट समाज में देखने को मिलता है। हालांकि नेगेटिव इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा होता है, पर उन संदर्भों को आज बात नहीं करेंगे। इस मामले को समझेंगे कि इस प्रकार की अगर कुछ मामले आते हैं तो इसके पास सरकार के पास क्या जवाबदेही होनी चाहिए। तो देखिए, दुष्कर्म मामले में मैं मैंने आप लोग क्या उस दिन टर्मिनोलॉजी क्या था, सामाजिक बहिष्कार जब तक नहीं किया जाएगा समाज और घर के स्तर पर, तो इस प्रकार के मामलों को सुदृढ़ीकरण मिलता रहेगा। मैंने उस दिन आपको ये लाइन बोला था, आप लोग वीडियो में जाके देखिएगा कि जब दुमका कांड हुआ था उसके संदर्भ में मैं बातें बोला था। तो देखिए मामला यही है कि देखिए कोई पिता अपने बेटे को बचाने के लिए, दुष्कर्मी बेटे को बचाने किस प्रकार का रंच रच सकता है, ड्रामा रच सकता है कि उसके अंतिम संस्कार करता है, झूठा अंतिम संस्कार करता है, शमशान की सारी प्रक्रियाएं वो करता है, यहाँ तक कि पीड़िता की माँ ने, ने किसी तरह की सच्चाई का पता लगा लगाकर अदालत तक के मामले को पहुँचाया। देखिए माँ की भूमिका यहाँ उभर कर सामने आती है, लगातार अदालत में जाके मामले तक पहुँचाए। ऐसे में अब कुर्की जब्ती का आदेश जारी किया गया तो जाके यह व्यक्ति जो था नीरज मोदी, मोदी जी का नाम यहाँ पर आ जाता है, नीरज मोदी जो आते हैं आत्मसमर्पण करते हैं और छिपते छिपाते पॉक्सो न्यायालय पहुँचते हैं और विशेष न्यायालय में उन्हें अधिवक्ता की तरह तरफ से प्रस्तुत अर्जी पढ़ने के बाद उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया जाता है। तो इस क्रम में उनके पिता ने पूरे कालखंड कालक्रम को रचा, जैसे फिल्मी फिल्मों में देखने को मिलता है, एक रिकॉर्डेड चीज़ों को कवर किया जाता है, रिकॉर्डेड स्क्रिप्ट पर के उस पर अभिनय किया जाता है, उसी प्रकार की चीज़ें यहाँ पर। तो मैंने उस दिन आप लोगों को दुमका कांड में बताया था कि सामाजिक बहिष्कार बहुत ज़रूरी है ऐसे लोगों का, वो समाज के स्तर पर होना चाहिए और परिवार के स्तर पर होना चाहिए। परिवार के लोग अगर उस व्यक्ति विशेष का समर्थन करना बंद कर देंगे तो ऐसे मामले बहुत हद तक कंट्रोल किए जा सकते हैं। तो देखिए, एक पिता ने सपोर्ट किया और माता ने इसका विरोध किया, तो ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि इन मामलों में कैसे काम हो। और प्रशासन को देखिए, मैं सख्त नियमों को लागू करने के पक्ष में नहीं हूँ। क्यों? इसके पीछे लॉजिकली यही है कि निर्भया कांड के बाद देखिए मामले ऐसे उभरे हैं जहां पर महिला के साथ अत्याचार के स्तर और भी भयावह देखने को मिला है। तो यह कभी नहीं कहा जा सकता है कि कि दंड के आधार पर चीज़ों को सही किया जा सकता, उसे ब्रेन वॉश किया जा सकता है। ऐसे मामलों को देखिए, कुछ प्रताड़ित ऐसे लोग होते हैं, मानसिक रूप से क्षतिग्रस्त लोग होते हैं जो इस प्रकार के जवाबदेही को नहीं समझ सकते कि समाज के प्रति उनकी जवाबदेही क्या है, परिवार के प्रति जवाबदेही क्या है, व्यक्ति विशेष के प्रति जवाबदेही क्या है। जब तक हम इस स्तर पर जाके काम नहीं करेंगे ना, तो जाके लोगों को हम इस प्रकार की प्रवृत्ति से रोक नहीं सकते हैं। अगर दंड है भी तो दंड कार्य हो जाने के बाद, वैसी दुर्गति हो जाने के बाद ही दंड का प्रावधान किया जा सकता है, पर उस दंड से पूर्व की स्थिति के लिए, जो घटना घटे उसके पूर्व की स्थिति के लिए कोई ऐसा समाज या कानून नहीं है जो नियम बना सकता है। तो उससे पहले केवल व्यक्तिगत संतुलन और सामाजिक संतुलन ही काम करेगा। ध्यान रखिए जो मैं बातें बोल रहा हूँ, अगर इंटरव्यू में पूछे तो सबसे पहले व्यक्तिगत संतुलन और सामाजिक संतुलन के कॉन्सेप्ट को आपको बताना है कि उससे पहले अगर घटनाओं में घटना होने से पहले अगर हम व्यक्तिगत संतुलन स्थापित कर लेते हैं या तो सामाजिक संतुलन को बढ़ावा देते हैं, अर्थात कहने का मतलब ऐसे किसी व्यक्ति, एक्स व्यक्ति जो समाज में रह रहा है वो किसी प्रकार से इस प्रकार के क्रियाकलाप में संदिग्ध कभी पाया जाता है, एक बार घटना ऐसी मिलती है तो उसका ज़रूर समाज बहिष्-, बहिष्कारकरण करे या तो समाज उसे समझाए, परिवार के लोग समझाए, ताकि अपना आचरण बदलाव करे। तो इस प्रकार के आने वाले भविष्य में कभी इस प्रकार वाई के साथ ऐसी कोई घटना नहीं होगी, क्योंकि उसका ब्रेन वॉश हो चुका होगा, एक जवाबदेह नागरिक उसे बनाया जा चुका होगा। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है। मैं इसी पक्ष पर बदलाव देखना चाहता हूँ ताकि देखिए नियम कानून तो जब से हैं, कबीलाई ज़िंदगी जब से स्टार्ट हुई मानव को तब से नियम कानून है, और जो नियम कानून वर्तमान में है ना उससे कहीं कठोर नियम कानून उस समय हुआ करते थे। लोगों को जिंदा जला दिया जाता था, लोगों को भैंस के या तो बैल के खालों में रख कर उसे बाहर से आग लगाया जाता। इस प्रकार के दंड का प्रावधान पहले हुआ था। किसी का हाथ काट दिया, जिंदा हाथ काट, किसी का शरीर में कीड़े को छोड़ दिए जाते थे, मगरमच्छ के झुंडों में फेंक दिया जाता था। इस प्रकार के दंड का प्रावधान पहले हुआ करते थे इस सब मामलों में। कबीलाई ज़िंदगियों में जब हम और भी मेडावल एज में आते तो इस प्रकार के दंड अन्य मामलों में देखने को मिलता है। पर वर्तमान में ऐसे दंड के प्रावधान नहीं होते, केवल मौत की सज़ा होती है। तो इस दौरान देखिए सज़ा की प्रवृत्ति हमेशा वैसे ही देखने को मिली मौत की अंतिम परिणति के रूप में। पर क्या मामलों में कमी आया है या मामलों के जो वहसीकरण है, वैसे वैसी प्रवृत्ति जो दिखाई जाती है उसके स्तर में कमी आई नहीं आया है, और भी बद, बद से बदतर स्थितियाँ होती चली गई है। तो यहाँ पर केवल यही कॉन्सेप्ट काम करेगा, व्यक्तिगत और सामाजिक रूप से दायित्वों का निर्वहन करना। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर एक केस स्टडी के तौर पर इसे यूज कर सकते हैं। दुष्कर्म के आरोपित वरिष्ठ आईएएस अधिकारी किया गया निलंबित। तो इस प्रकार के मामले अंडमान निकोबार द्वीप समूह के संदर्भ में पूर्व मुख्य सचिव रहने के दौरान यह घटना हुई थी। तो गृह मंत्रालय ने इस प्रकार के कार्य किए। तो केस स्टडी के तौर पर आप इसे यूज़ कीजिएगा जीएस पेपर 4 के में आपको वहाँ पर बहुत से ऐसे प्रश्न टॉपिक मिल जाएंगे जहाँ पर यह केस स्टडी के तौर पर यूज हो सकता है। देखिए एक PT फैक्ट के रूप में इसे याद रखिएगा। कारपेट, कारपेट एक्सपो लगाया गया है यूपी के जो तैंतालीसवां इंडिया कारपेट एक्सपो जो कालीन होता है उसके कालीन भैया का नाम आप लोग सुने होंगे, जो जो कालीन का व्यापार करते थे, उसी के संदर्भ में चीज़ें समझिएगा। तैंतालीसवां इंडिया कारपेट एक्सपो 2022 कालीन उद्योग की संजीवनी देने के इतिहास रच दिया। इसका आयोजन तिरपन देशों में बाईस आयातकों और एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे और नहीं, एक सौ अंठानवे आयातक प्रतिनिधि यहाँ पहुँचे थे। और यह कहाँ हुआ था? आपको यूपी के भदोही में हुआ था, याद रखिएगा। यह मेला दिल्ली में लगने वाले मेले से अलग रहा, ज़्यादा सफल रहा। तो ये PT फैक्ट के रूप में याद रखिएगा, कहाँ हुआ था? भदोही में। और तिरपन देश के देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया यहाँ पर। और यह 2022 इंडिया कारपेट एक्सपो 2022 का तैंतालीसवां संस्करण था। ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे चीन सावधान रहने का प्रयास। चीन के आंतरिक बदलाव के अवसर देखने में लगातार तीसरी बार शी जिनपिंग वहाँ के राष्ट्रपति चुनने के स्थिति पर हैं। वहाँ पर कुछ विद्रोह भी हुए हैं, तो इसके संदर्भ में आलेख आए हैं। देखिए, आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध समझना है तो इसके संदर्भ में इस न्यूज़ को देखिएगा, कवर कीजिएगा कि हालिया आंतरिक गतिरोध किस रूप से हुआ, ताइवान के मामले में चीन की नीति क्या है। हालांकि इस पर मैंने आपको पहले भी वीडियो बनाया हुआ बना दिया हूँ, तो आप उस न्यूज़ के साथ इस आर्टिकल को पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा। और अंडरलाइन सारा चीज़ किया हुआ टेलीग्राम चैनल पर आप लोग को पेपर भेज दिया जाता है, सेंड कर दिया जाता है। प्लीज़ आप लोग इसका मिसयूज मत कीजिएगा, किसी अन्य ग्रुप में शेयर मत कीजिएगा, नहीं तो दोबारा मैं अगर देखता हूँ किसी अन्य ग्रुप पर अपने अंडरलाइन पेपर को, तो मैं दोबारा फिर कभी आप लोगों को ये पेपर प्रोवाइड नहीं कराऊंगा। एक बार आप लोगों को मौका दिया हूँ किसी स्टूडेंट के रिक्वेस्ट पर, तो आप लोग इसका दुरुपयोग नहीं करिएगा। देखिए, मैं बहुत क्लियर कट बातें करता हूँ, मैं काम जिस स्तर पर करता हूँ तो मैं उसी स्तर पर आपसे जवाबदेही मांगता हूँ। अगर किसी न्यूज़ पर मैं तीन घंटे काम कर रहा हूँ, तीन घंटे चार घंटे तक न्यूज़ पर काम कर रहा हूँ, तो इसका कभी भी आप लोग मिसयूज मत कीजिए, किसी अन्य ग्रुप पर इसे शेयर मत कीजिए, क्योंकि देखिए ये आपके लिए स्पेशल बनाया जा रहा है। अगर चीज़ें फ्री में सब चीज़ें बांट दी जाएगी तो इसकी जवाब इसकी उपयोगिता नहीं रहेगी। ये चीज़ आप लोग समझिएगा इस चीज़ को। तो स, इस नहीं तो मैं भी एक मानव हूँ, मानव मस्तिष्क मेरे पास भी है, तो मैं भी हर चीज़ में अर्थ और अर्थोलॉजी ढूंढना शुरू कर लूँगा, तो फिर चीज़ें जो मैं लक्ष्य लेकर चला हूँ वहाँ पर मैं उस लक्ष्य तक नहीं पहुँच पाऊँगा। इसलिए आप लोग भी अपने स्तर पर कोऑपरेट कीजिए।
जो डॉक्यूमेंट पीडीएफ में मिलता है आप अपने तक ही सीमित रखिए। और देखिए पीडीएफ और भी चीज़ें उपलब्ध होगी वो सब शेयर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं, पर दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस का ये अंडरलाइन पेपर अपने तक ही सीमित रखिए, अधिक लोगों तक इसे नहीं करना है। इसके पीछे यही है कि अन्य ग्रुप में जाता है तो होता क्या है कि इसका मिसयूज किया जाता है, अपने नाम को ऑथराइज करके शेयर किया जाता है। अब मेहनत मैं कर रहा हूँ, कोई और नाम अपना दे रहा है, तो ये कहीं कहीं उचित नहीं लगता है। अगर नाम वहाँ कर, कर दे बाय yukti ias तो अच्छा लगेगा, नहीं चलिए हाँ सपोर्ट लोग कर रहे हैं तो सपोर्ट लोग नहीं करेंगे, अपना नाम ज़रूर दे देंगे। तो ये सब चीज़ों से बचना है और जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ उसे चीज़ समझिएगा। अब देखिए हिंदू फोबिया एक नया कॉन्सेप्ट जो लगातार चलता आ रहा था कुछ दिनों, ये नया हाल में बहुत चर्चा में है, तो इससे आपको इंटरव्यू में प्रश्न पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। इस पर दो तीन आर्टिकल लगातार आए हैं कि हिंदू हिंदू रीति रिवाज या हिंदू जो विचारधारा उसके संदर्भ में वैश्विक मत कैसे प्रचारित किया जा रहा है, दुष्प्रचारित किया जा रहा है। उसी संदर्भ में हाल में अमेरिका, ब्रिटेन सभी जगह हिंसक घटनाएं हुए हैं, तो इसके संदर्भ में चीज़ें स्पष्ट हो, तो इस आर्टिकल को आपको इसी संदर्भ में समझना है। लास्ट जो वीडियो था कल का, उससे आपको जोड़ के इसे देख लेना, सभी यहाँ पर बातें की गई है। ऐसा कोई बात नहीं है कि हिंदू फोबिया था, हिंदुओं का डर होना चाहिए, हिंदू विचारधारा अधिक उग्र है। बस समझने और समझाने का यहाँ तरीका अलग-अलग है। मैंने आपको बताया भी था कि लॉबी नाम का भी कोई चीज़ वर्ल्ड में है। ये लॉबी कभी भी नहीं चाहती है कि भारत जिस क्षेत्र से आता है, जिस महाद्वीप कंटेंट से आता है, उसमें इसकी प्रभुता बढ़े। ध्यान रखिएगा मैं जो बात बोल रहा हूँ। हो सकता है हमारा पड़ोसी देश भी इस प्रकार से गतिविधियों में शामिल रहता है और बहुत से स्तर पर देखने को मिला है, पर हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट, डायरेक्ट तो बात नहीं कर सकते, इनडायरेक्ट ही बता, बताया जा सकता है कि इस प्रकार की गतिविधियों में कौन कौन से लोग शामिल होते हैं या किन की मंशा पूर्ति होती है। अब जो सनातन या सनातन धर्म यह विचार देता है वसुधैव कुटुंबकम, उसे हिंदू फोबिया अगर बोला जाता है तो उस व्यक्ति या उस संस्था के वैचारिक निपुंसकता का, निपुंसकता का ही द्योतक हो सकता है। वसुधैव कुटुंबकम जो विचारधारा देता हो, और बहुत से ऐसे विचारधारा है जो विश्व में केवल सनातन धर्म में दिया है। मैं बार बार ये बात बोलता है, इसमें बहुत से ऐसे पार्ट होंगे जो वर्तमान परिदृश्य में नेगेटिव पक्ष को बढ़ावा देते होंगे, पर यह कतई ज़रूरी नहीं है कि इसके सभी पार्ट को इस रूप से हिंदू फोबिया के संदर्भ में, जैसे इस्लामोफोबिया एक कॉन्सेप्ट है, वैसे हिंदू फोबिया।
इस्लामोफोबिया में तो आपको देखने को मिलता भी होगा कि बहुत से मुस्लिम जो आतंकवादी घटनाएं होती हैं समग्र रूप से मुस्लिम लोग उसमें शामिल होते हैं। फिर भी हिंदू बुद्धिजीवी वर्ग यह बोलता है कि सभी मुस्लिम आतंकवादी नहीं है, उसमें कुछ हाईजेक हिंदू कट्टरपंथ मुस्लिम इस प्रकार के कार्य करते हैं, जिससे पूरा विश्व प्रताड़ित है। विश्व में कई ऐसे, कोई ऐसा मामला आपको नहीं देखने को मिले, मिला होगा जिसमें आतंकी घटना या इस प्रकार के बृहद घटनाएं, जैसे आपको वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का हल्ला, हमला हो, या तो भारत में मुंबई हमला हो, सीरियल ब्लास्ट हो, या तो फिर जाके चर्च पर हमला हो, इस प्रकार के कार्य किया गया हो। फिर भी हिंदू के संदर्भ में विचारधारा को दुष्प्रचारित करने के लिए हिंदू फोबिया कॉन्सेप्ट को डेवलप किया गया। यह केवल उन मामलों में किया गया जब कार सेवक जो हमला हुआ था ना, उसके संदर्भ में हमारे देश के नेताओं ने ही इस कॉन्सेप्ट को डेवलप कर दिया। पर न्यायालय में इस मामले में सभी लोग बरी हुए हैं, बहुत सी चीज़ें उभर कर सामने आई है। देखिए, जो गलत है उसे आप लोग गलत करना गलत कहना सीखिए। जो जो धर्म या विचारधारा वसुधैव कुटुम्बकम विश्व के सभी लोगों को समान रूप से बढ़ावा देने की बात करता, बहु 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 विचारधाराओं को विरासत मानता है, सभी को समान अधिकार देने की वकालत करता है, महिला के उत्थान के संदर्भ में काम करता है, महिला उत्थान, महिला नेतृत्व को बढ़ावा देता है, उस विचारधारा को अगर कोई विदेशी देश अपने संकुचित विचारधारा में उनके जो लॉबियां हैं काम कर रही है, तो आपको उसका कंडेम करना चाहिए और यह कहीं ना कहीं उचित होगा। इसी संदर्भ में इस चीज़ों को समझिएगा, आर्टिकल को ज़रूर देखिएगा। और देखिए इस आर्टिकल को अगर समय मिले ज़रूर पढ़िएगा। वैश्विक अशांति के दौर में प्रतिरोध का पुरस्कार किस रूप से मिल रहा है, ये चीज़ें हालांकि कहीं पूछेगा नहीं, पर आपके पास नॉलेज होना चाहिए पुरस्कारों का वितरण, उसके कॉन्सेप्ट क्या है, इन सब चीज़ों को। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, एक न्यूज़ है, उसके बाद आज का न्यूज़ एनालिसिस समाप्त हो जाएगा। देखिए सवा तीन लाख खाद दुकानें बनेंगे किसान समृद्धि का केंद्र। हाल, हाल ही में वन फर्टिलाइज़र वन नेशन का कॉन्सेप्ट आया है। उसी के साथ साथ देखिए फर्टिलाइज़र, खाद तेल, फर्टिलाइज़र और कच्चे तेल में भारत सबसे ज़्यादा आयात, सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा खर्च करता है। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें धीरे धीरे कंट्रोल में आएंगी, जिनसों के आयात निर्भरता घटेगी। देश में आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए सबको मिलकर संकल्प करना होगा।
और पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 में संबोधित कर रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उसी दौरान पीएम किसान योजना के तहत ये सोलह हज़ार करोड़ रुपये की बारहवीं किस्त आठ करोड़ किसानों को दी गई। आठ करोड़ अर्थात आठ गुने दो हज़ार सभी को दिया गया तो सोलह हज़ार करोड़ हो रहा है। ध्यान रखिएगा, सभी को दो हज़ार किस्त के रूप में दिया जाता है। तो इसके संदर्भ में पहले भी मैंने बात किया हूँ, बस आपको आंकड़े याद रखना है। सोलह हज़ार करोड़ किस दिन दिया गया ये याद रखना है और किस मंच पर दिया गया ये याद रखना है। चलिए हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे। एक नीचे न्यूज़ था शायद, उसे देख लेता हूँ है, है या नहीं है। हम्म, जी <clears throat> इसके बारे में आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा। भारतीय टेलीस्कोप के संदर्भ में संपूर्णानंद नाम दिया गया है इस टेलीस्कोप का। और देखिए केबीसी मंच है ना, उस पर इसका चर्चा भी हुआ है, तो आप लोग ज़रूर इसे देख लीजिएगा किस रूप से काम है, क्योंकि साइंस टेक वाले पार्ट में इसे कवर किया जा सकता है। इसके बारे में विस्तृत जानकारी आप लोग की नोट, इससे अतिरिक्त जानकारी नहीं चाहिए, बस न्यूज़ को मैं नोटिफाई कर दूँगा। इसको जब स्क्रीनशॉट आप लोग को दिया जाए, की नोट्स दिया जाए, उसमें शामिल रहेगा, तब तक आप लोग पेपर से इसे की नोट्स बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग कल फिर मिलते हैं नए न्यूज़ एनालिसिस के साथ। तब तक चैनल को जरूर शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और जो दस हज़ार का टारगेट है उसे जल्द से जल्द पूरा करने में हमारा सहयोग कीजिए और जवाबदेही अपने स्वयं के स्तर पर बना कर रखिएगा। जो चीज़ें बोली जाती है उसके अनुसार काम कीजिए, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।